नमस्ते, आप सभी का स्वागत है SunnyKaZayka में। आज हम राजस्थान की खास सब्जियों में से एक सब्जी बनाएंगे जिसे हम कभी भी गर्म नहीं कर सकते, जो कि बहुत ही कम समय में और बहुत ही कम तेल से बनती है। इसे हम राजस्थान में ChillaKiChaachhiti कहते हैं। अगर हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करें और हमारे चैनल को भी ज़रूर से सब्सक्राइब करें। तो चलिए बनाते हैं ChillaKiChaachhiti. ये हमने एक बोल लिया है, इसमें हम डालेंगे एक कटोरी दही जो फ्रेश जमाया था हमने घर पे ही, और इसमें हम डालेंगे नमक स्वाद अनुसार। अब इसको हम घोट लेंगे घोटने से, और इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं डालेंगे, उसको अच्छे से घोट लेंगे हम। ये देखिए इस तरह से ये हमारा दही घुट चुका है। हम घोटनी निकाल लेंगे। अब एक दूसरे बोल में हम एक कप हम लेंगे बेसन। अब इस बेसन को भी हम इसमें पानी डाल के इसको भी हम घोल लेंगे। चिल्ले का घोल हमें बनाना है इसका, ना ज़्यादा जाड़ा ना ज़्यादा पतला। इस तरह से देखिए हमने बेसन को घोट लिया है। ये देखिए हमारा जो पेस्ट है ये बिल्कुल तैयार हो गया घोल, ना ज़्यादा जाड़ा ना ज़्यादा पतला। अब इस बेसन के घोल में हम डालेंगे एक मीडियम साइज़ का प्याज जो हमने बारीक काट लिया है, दो हरी मिर्च जो बारीक कटी हुई है वो भी इसमें डाल देंगे हम, एक चम्मच ग्रेटेड अदरक वो भी इसमें हम डाल देंगे, थोड़ा सा धनिया पत्ता जो हमने बारीक करके काट लिया था, नमक स्वाद अनुसार और लाल मिर्च पाउडर। अगर आपको तीखी चाहिए तो आप ज़्यादा भी लाल मिर्च पाउडर ले सकते हैं। अब इन सबको हम अच्छे से इसमें मिक्स कर लेंगे घोल में, हमारे घोल में। ये देखिए इस तरह से, ताकि अच्छे से सब मिक्स हो जाए। तो ये देखिए ये हमारा जो बैटर है, घोल है, ये बिल्कुल रेडी हो गया है। ये देखिए हमने तड़का पैन लिया है, इसमें एक चम्मच तेल डालेंगे। अब इस तेल को हम अच्छे से गर्म कर लेंगे और इसमें हम डालेंगे जीरा। अब ये देखिए जीरा चटकने लग गया है, तेल अच्छा गर्म हो गया है। अब हम बंद कर देंगे। ये देखिए घोटा हुआ दही भी हमने ले लिया है। अब हम गैस बंद कर देंगे। इसमें हम डालेंगे हल्दी पाउडर और थोड़ा लाल मिर्च पाउडर। अब इस छोंके को हम इस दही में डाल देंगे।
इस तरह डाल देंगे। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए हमारा छोंका जो है इसमें। ये देखिए बहुत ही सुंदर लगता है, लग रहा है ये। अब एक हम तवे को ग्रीस कर लेंगे हम और इसमें हमारा जो बैटर है वो डाल देंगे इसमें हम। ये देखिए इस तरह से। अब इसका हम बनाएंगे चिल्ला, जो कि हमको ज़्यादा जाड़ा नहीं बनाना है। इस तरह से स्प्रेड कर देंगे। अब इस पे हम थोड़ा सा तेल डाल देंगे। ये जो ChillaKiChaachhiti है ये बहुत ही टेस्टी होती है, बहुत ही स्वादिष्ट होती है, तो आप इसे ज़रूर बनाएं। अब इसको पलट देंगे हम, देखते हैं। देखिए पीछे से भी अच्छे से सिक चुका है हमारा। और इसकी खासियत ये है कि इसको कभी भी गर्म नहीं किया जा सकता, क्योंकि ये दही है। दही को अगर हम गर्म करेंगे तो दही फट जाएगा, तो इसलिए ये सब्ज़ी ठंडी ही अच्छी लगती है। तो इस तरह से देखिए प्रेस करते हुए हम अच्छे से इसको सेक लेंगे। पलटी करके देख रहे हैं, ये देखिए तो हमारा ये चिल्ला है जो है वो दोनों तरफ से सिक चुका है। इसको मीडियम फ्लेम में ही हमें सेकना है। इसको हम इस तरह प्लेट में निकाल लेंगे। अब हम दूसरा चिल्ला बनाएंगे इसी तरह से। ये जो सब्ज़ी हम बना रहे हैं, इस ये सब्ज़ी कम से कम दो से तीन लोग इसको आराम से खा सकते हैं। अब इसमें हम तेल डाल देंगे और इस तरह से स्प्रेड कर देंगे। अब इसको हम पलट के देखते हैं सिका कि नहीं सिका। बिल्कुल हमारा पीछे का साइड बिल्कुल अच्छे से सिक चुका है। इस तरह से प्रेस करते हुए सेकेंगे हम इसको। तो ये देखिए ये हमारे दोनों तरफ से हमारा चिल्ला जो है वो अच्छे से सिक चुका है। चलिए अब इसको हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो ये देखिए दोनों चिल्ला जो है हमारा रेडी है। अब इन चिल्लों को हम काटेंगे। हमें ये ध्यान रखना है कि ये जो चिल्ला है वो हमें गर्म ही काटना है, हमें इसको ठंडा नहीं करना है। ठंडा करने के करके अगर हम इसे डालते हैं तो हमारी सब्ज़ी अच्छी नहीं बनेगी। तो इस तरह से हम काट रहे हैं। आप चाहे तो इसे चाकू से भी काट सकते हैं। इसके छोटे-छोटे पीस कर लेंगे हम इस तरह से देखिए। तो ये देखिए हमने दोनों चिल्लों के छोटे-छोटे पीसेस कर लिए हैं। अब इसको हम इस दही में डाल देंगे, जिसे हम छाछीती भी कहते हैं। इसके अंदर हम इन पीस को डाल देंगे। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करके हम पाँच मिनट के लिए इसको छोड़ देंगे ताकि ये अच्छे से एब्जॉर्ब कर ले, दही, दही को अच्छे से एब्जॉर्ब कर ले। अब इसको हम धनिया पत्ते से इस तरह गार्निश कर देंगे।
तो ये देखिए, हमारी चिल्ले वाली छाछीत्ती बिल्कुल रेडी है, जिसे हम ChillaDahiCurry भी कह सकते हैं। खाने में तो स्वादिष्ट है ही, साथ ही साथ बहुत ही healthy और बहुत ही कम तेल में बना हुआ है। आप इसे चपाती, पराठा या भाकरी के साथ खा सकते हैं और इसे अपने फैमिली के साथ ज़रूर इंजॉय करें। अब जल्द ही मिलेंगे एक नए रेसिपी के साथ।